हेलो बच्चों, मेरा नाम है शिखा गुप्ता और आज हम लोग आपकी क्लास सिक्स की वसंत की पाठ्य पुस्तक से उसका पांचवा पाठ अक्षरों का महत्व का प्रश्न अभ्यास हल करेंगे। तो चलिए अब हम लोग प्रश्न फर्स्ट की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न हमें क्या बोला है? पाठ में ऐसा क्यों कहा गया है कि अक्षरों के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई है? तो बताओ बच्चों, आपको क्यों लगता है कि पाठ में ऐसा क्यों बोला गया है कि अक्षर जैसे ही विकसित हुए वैसे ही एक नया युग की शुरुआत हो गई? तो बच्चों, ऐसा इसलिए बोला गया है क्योंकि जब अक्षरों का निर्माण हुआ, अक्षरों की खोज हुई, तब आदमी क्या करने लगे, अपने हिसाब किताब को लिख कर रखने लगे, जिससे उस युग के जो मानव जाति थी उसको हम लोग क्या बोलने लगे, सभ्य कहे जाने लगे वो लोग। तो आदमी के लिखना आरंभ करने से ही इतिहास का आरंभ हुआ और एक पीढ़ी के विचार दूसरी पीढ़ी तक पहुँचने लगे। इसी के साथ क्या हुई, विकास की गति भी तेज होती गई। इसी प्रकार हम कह सकते हैं कि एक नए युग की शुरुआत हुई। तो चलिए बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अक्षरों की खोज का सिलसिला कब और कैसे शुरू हुआ? पाठ पढ़कर उत्तर लिखिए। तो बताओ बच्चों, आपको क्या लगता है कि अक्षरों की खोज का सिलसिला कब और कैसे शुरू हुआ? तो बच्चों, इसका उत्तर है अक्षरों की खोज का सिलसिला लगभग 6000 वर्ष पहले ही शुरू हो गया था। इससे पहले व्यक्ति क्या करते थे, चित्रों के द्वारा अपने भाव और विचार को एक दूसरे से व्यक्त करते थे। वो कैसे चित्र बनाते थे? पशु पक्षियों के चित्र बनाते थे, आदमियों के चित्र बनाते थे। उसके बाद जब चित्र चित्रों के द्वारा वो अपने भाव व्यक्त करने लगे, उससे धीरे धीरे बात क्या हुआ, भाव संकेत अस्तित्व में आने लगा। वो भाव संकेतों के द्वारा अपने विचार एक दूसरे से व्यक्त करने लगे। तो पाठ में आपने एक एग्जाम्पल पढ़ा था ना कि जब वहाँ पे, वहाँ उस टाइम के लोग क्या करते थे, एक वृत्त बना लेते थे, सर्कल बनाते थे कॉपी पे और उसके चारों ओर किरणें जैसी रेखाएँ खींच देते थे। तो वो क्या दिखने लगता था, वो एक सूर्य की तरह दिखने लगता था। तो जब भी उनको धूप या गर्मी के बारे में बताना होता था तो वो क्या करते थे, वही चित्र बता के दिखा के बता देते थे। तो इसके इसके द्वारा क्या हुई, अक्षरों की खोज हुई। अब बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अक्षरों के ज्ञान से पहले मनुष्य अपनी बात को दूर दराज के इलाकों तक पहुँचाने के लिए किन किन माध्यमों का सहारा लेता था? तो आपको क्या लगता है कि उस समय के लोग कौन सा साधन यूज़ करते थे अपने बातों को एक दूसरे से एक दूसरे तक दूर दूर तक लोगों तक पहुँचाने के लिए? तो बच्चों, उस समय दूर दूर तक जब लोगों को संदेश पहुँचाने होते थे वो चित्रों का सहारा लिया करते थे। वो पशु पक्षियों आदि आदमियों तथा बहुत सारी वस्तुओं के चित्र बनाकर अपनी बातें दूर दूर के इलाकों में पहुंचाते थे। बाद में इन चित्रों ने भाव संकेतक और रूप ले लिया और मनुष्य इनके माध्यम से क्या करने लगे, अपनी बात पहुंचाने लगे।
तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अक्षरों के महत्व की तरह ध्वनि के महत्व के बारे में जितना जानते हो लिखो। तो बच्चों, अक्षरों द्वारा हम क्या करते हैं? अक्षरों द्वारा हम लिख कर अपने भाव को व्यक्त कर सकते हैं और ध्वनियों द्वारा हम बोल कर अपने भाव और विचारों को व्यक्त कर सकते हैं। तो दोनों ही जो दोनों रूपों का जो लिखित और मौखिक भाषा के लिए के ऊपर जो आधार है वो बहुत ही मजबूत है। तो दोनों, ये दोनों अक्षर और ध्वनि मुख्य आधार स्तंभ माने जाते हैं लिखित भाषा के और मौखिक भाषा के। अक्षरों के बिना लिखना तो संभव हो ही नहीं सकता। इसी तरह बच्चों, ध्वनि के बिना हम कल्पना नहीं कर सकते बोलने की। तो कान में जो भी आपको आवाज़ें सुनाई देती है वो सब क्या होती हैं? ध्वनि कहलाती हैं। तो अपनी भाषा की जो भी सार्थक ध्वनि का जो उच्चारण द्वारा ही हम अपना क्या करते हैं, अपने भाव को व्यक्त करते हैं। इसलिए अक्षरों के समान ही ध्वनि भी हमारे लिए उतनी ही महत्वपूर्ण है। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मौखिक भाषा का जीवन में क्या महत्व होता है, इस पर शिक्षक के साथ कक्षा में बातचीत करो। तो बताओ बच्चों, आपको क्या लगता है मौखिक भाषा में हमारे जीवन पर क्या महत्व पड़ता है? बच्चों, मौखिक भाषा हमारे जीवन में बहुत ही महत्व है, क्योंकि इसके बिना हम अपने विचार, अपने भाव को एक दूसरे से व्यक्त नहीं कर सकते। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं, हैं कि अगर आपके पास मौखिक भाषा नहीं होती, आप नहीं जानते, तो क्या आप के अंदर आप क्या सोच रहे हो, आपको भूख लग रही है या कुछ भी आपको चाहिए, तो क्या आप, आप दूसरों को बता सकते हो, क्या बो, बोल सकते हो? जब आपको भाषा ही नहीं आती तो आप दूसरों को कैसे बताओगे कि हमें ये चीज़, इस चीज़ की ज़रूरत है, कि हमें भूख लगी, ये सब आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो इसलिए हमारे जीवन में मौखिक भाषा का बहुत ही महत्व है। यह वह माध्यम है जिससे हम अपने मन के विचारों को दूसरों को बता सकते हैं। तो मौखिक भाषा के अंतर्गत बच्चों बोलना और सुनना दोनों ही आता है। मौखिक भाषा एक तरह की मूल भाषा है जिससे हर बच्चा जैसे ही पैदा होता है वह आसपास के लोगों को देखकर पहले क्या सीखता है, मौखिक भाषा सीखता है। बाद में वह उन उस भाषा के द्वारा अपने भावों को प्रकट करना सीख लेता है। बाद उसके थोड़ी देर बाद वह लिखित भाषा का प्रयोग सीखने में व्यक्ति को समय लगता है, लेकिन जब मौखिक भाषा सीखने में व्यक्ति को उतना ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हर वैज्ञानिक के खोज के साथ किसी न किसी वैज्ञानिक का नाम जुड़ा होता है, लेकिन अक्षरों के साथ ऐसा नहीं है। क्यों? पता करो और शिक्षक को बताओ। तो बच्चों, हमें इसमें बताना है कि अक्षरों के साथ किसी भी वैज्ञानिक का नाम क्यों नहीं जुड़ा है, हमें क्यों नहीं पता चलता है कि अक्षरों का किस वैज्ञानिक ने खोज की है। तो बच्चों, यह बात सत्य है कि हर वस्तु जो भी वस्तु जीवन में है उसके पीछे किसी न किसी वैज्ञानिक की खोज का हाथ है। किसी न किसी वैज्ञानिक ने ही उसका आविष्कार किया है। किसी न किसी वैज्ञानिक का उसमें एक अहम योगदान रहता है। लेकिन अक्षरों की खोज किसी व्यक्ति विशेष की देन नहीं है, यह मानव जाति के सम्मिलित प्रयासों का फल है। अक्षरों का जो विकास हुआ है बच्चों, वो अनेक वर्षों के प्रयास एवं अभ्यास के फल स्वरूप हुआ है। इसको किसी एक व्यक्ति ने आविष्कार नहीं किया है, इसीलिए इसके साथ किसी एक व्यक्ति का नाम हम नहीं जोड़ सकते हैं। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एक भाषा को कई लिपियों में लिखा जा सकता है, उसी तरह कई भाषाओं को एक ही लिपि में लिखा जा सकता है। नीचे एक ही बात को अलग-अलग भाषाओं में लिखा गया है, इन्हें ध्यान से देखो और इनमें दिए गए वर्गों की मदद से कोई नया शब्द बनाने की कोशिश करो। तो बच्चों, पहले आपको जानना होगा कि लिपि का मतलब क्या होता है। लिपि का मतलब होता है बच्चों, जब हम किसी भी भाषा की जो लिखावट होती है, उसके लिखने का ढंग जो होता है, उसी को हम लोग लिपि कहते हैं। तो ध्वनियों को लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है वह लिपि कहलाती है। जैसे कि हिंदी में क, ख, ग, ये सब क्या है? ये चिन्ह है, ये ध्वनियों के चिन्ह है। तो हिंदी, हमारी हिंदी की लिपि क्या होगी? देवनागरी लिपि होगी। उसी तरह A B C D English में होते हैं, तो इंग्लिश की लिपि क्या होगी? रोमन लिपि हो गई। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट प्रश्न क्या है? पुराने ज़माने में लोग यह क्यों सोचते थे कि अक्षर और भाषा की खोज ईश्वर ने की थी? अनुमान लगाओ और बताओ। तो बच्चों, हमें इसमें बताना है कि पुराने ज़माने में लोग ये क्यों कहते थे कि जो अक्षरों की खोज की थी वो ईश्वर ने की थी। तो बच्चों, वह इसलिए कहते थे क्योंकि वे ईश्वर को ही सबसे ज़्यादा सर्वशक्तिमान मानते थे। वे अनुमान ही नहीं लगा सकते थे कि अक्षरों की खोज मानव भी कर सकता है। पुराने ज़माने के जो लोग हुआ करते थे बच्चों, तो उनको उनका जो ज्ञान होता था वो बहुत ही सीमित होता था। उनके जो ईश्वर के प्रति निष्ठा होती थी वो बहुत ज़्यादा अधिक होती थी। तो उनके मन में ये विचार भी नहीं आता था कि जो अक्षरों की खोज है वो मानव द्वारा भी किया जा सकता है। तो पुराने ज़माने के लोगों का विचार रहा होगा कि मानव इतना ज्ञानवान नहीं हो सकता कि वह अक्षरों की खोज कर सकता है, इसलिए वे सोचते होंगे कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने ही की थी। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अक्षरों के महत्व के साथ ही मनुष्य के जीवन में गीत, नृत्य और खेलों का भी महत्व है। कक्षा में समूह में बातचीत करके उनके महत्व के बारे में जानकारी इकट्ठी करो और कक्षा में प्रस्तुत करो। तो बच्चों, जिस तरह से हमारे जीवन में अक्षरों का महत्व है, उसी तरह से हमारे जीवन में गीत, नृत्य और खेलों का भी एक महत्वपूर्ण महत्व है, बहुत ही महत्व है। गीत और नृत्य ये सब किससे जुड़े होते हैं? ये हमारे सांस्कृतिक से जुड़े होते हैं, ये हमारा सांस्कृतिक विकास करते हैं। संगीत के द्वारा बच्चों, संगीत एक तरह का योग होता है। संगीत हम लोग क्या करते हैं? सुनते हैं। ये हमारे, हमें खुश रखता है। इसके साथ ही यह हमारे शरीर में हार्मोन का संतुलन भी बनाए रखता है। संगीत के द्वारा हमारा स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। ये हमारे स्वास्थ्य पे काफ़ी अच्छा असर करता है। बच्चों, संगीत में तीन विधाएँ शामिल होती हैं, गायन, ताल, सुर और नृत्य। तो इसी प्रकार जो प्रभाव संगीत हमारे जीवन में डालता है, वही प्रभाव हमारे जीवन में नृत्य भी डालता है। अब आई खेलकूद की बात। इसी प्रकार खेलकूद भी हमारे मानवीय विकास में एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान डालता है बच्चों। इनकी मदद से हम अपनी अभिव्यक्तियों को पूर्णता देते हैं। खेलों से हम क्या करते हैं? स्वस्थ रहते हैं, हमारा शारीरिक विकास होता है, हमारा मानसिक विकास होता है। खेल हमें सहयोग की भावना विकसित करती है, एकजुटता की भावना विकसित करती है, हमें सहनशीलता की भावना सिखाता है, नेतृत्व के गुण का विकास करता है। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्या होता अगर हमारे पास अक्षर ना होते, हमारे पास भाषा नहीं होती? तो पहले हम लोग जानते हैं अगर हमारे पास अक्षर ना होते तो क्या होता। अगर बच्चों हमारे पास अक्षर ना होते तो हम हमारे इतिहास के बारे में कभी नहीं जान पाते और हम पुरानी पीढ़ी में जो ज्ञान विकसित हुए हैं उनके बारे में भी कभी नहीं जान पाते, उन्हें कभी सीख नहीं पाते कि पुराने ज़माने में जो नई नई टेक्निक विकसित की गई होंगी उन सारी टेक्निक के बारे में हम नहीं जान पाते अगर हमें अक्षरों का ज्ञान ना होता, और हमारा विकास भी तेज़ी से नहीं हो पाता। तो बच्चों, अब हम लोग जानते हैं अगर भाषा ना होती तो क्या होता। तो बच्चों, अगर भाषा नहीं होती तो हम अपने विचारों को ना तो बोलकर और ना ही लिखकर दूसरों पर प्रकट कर पाते। हमारा सामाजिक दायरा बढ़ नहीं पाता और अलगाव बना रहता। जैसे पशु साथ रहकर भी अलग रहते हैं, वैसी ही स्थिति हमारे मनुष्य की भी होती। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अनादिकाल में रेखांकित शब्द का अर्थ है जिसकी कोई शुरुआत, आत या आदि ना हो। यह शब्द मूल शब्द के शुरू में कुछ जोड़ने से बना है, इसे उपसर्ग कहते हैं। इन उपसर्गों को अलग करके मूल शब्द को लिखकर उनका अर्थ समझाओ। तो पहले बच्चों हम लोग जान जाते हैं, जान लेते हैं कि उपसर्ग आखिर होता क्या है। तो बच्चों, उपसर्ग ये होता है जब किसी मूल शब्द के शुरुआत में हम लोग कोई शब्द जोड़ दें या वर्ड जोड़ दें तो जो नया शब्द बनता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उपसर्ग कहते हैं। उस नए शब्द का एक अलग ही अर्थ होता है। तो चलिए हम लोग जानते हैं इनमें इन दिए गए शब्दों में से उपसर्ग क्या लगा हुआ है और इसमें मूल शब्द क्या है। तो पहला शब्द हमें दिया गया है असफल। तो बच्चों, इसमें उपसर्ग आ जुड़ा हुआ है और मूल शब्द हमारा सफल है। दूसरा शब्द हमारा है अदिश। इसमें पहला उपसर्ग आर जुड़ा हुआ है और मूल शब्द हमारा क्या है? दिश। और तीसरा अनुचित, इसमें अन आपका जो बच्चों है वो उपसर्ग है और उचित आपका जो है वो मूल शब्द है। अनावश्यक, इसमें बच्चों अन आपका उपसर्ग है और आवश्यक आपका मूल शब्द है। अपरिचित, इसमें बच्चों आ आपका उपसर्ग है और परिचित आपका मूल शब्द है। अनिच्छा, इसमें बच्चों अन आपका उपसर्ग है और इच्छा आपका मूल शब्द है। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वैसे तो संज्ञाएँ होती हैं, पर कभी-कभी ये विशेषण का काम भी करती हैं, जैसे नी, नीचे लिखे वाक्य में, हमारी धरती लगभग पाँच अरब साल पुरानी है। कोई दस हजार साल पहले आदमी ने गाँवों को बसाना शुरू किया। इन वाक्यों में रेखांकित अंश साल संख्या के बारे में विशेष जानकारी दे रहे हैं, इसलिए संख्यावाचक विशेषण है। संख्यावाचक विशेषण का इस्तेमाल उन्हीं चीज़ों के लिए होता है जिन्हें गिना जा सके, जैसे चार संतरे, पाँच बच्चे, तीन शहर आदि। पर यदि किसी चीज़ को गिना नहीं जा सकता तो उसके साथ संख्या वाले शब्दों के अलावा माप तोल आदि के शब्दों का इस्तेमाल भी किया जाता है, जैसे तीन जग पानी, एक किलो चीनी। यहाँ रेखांकित हिस्से परिमाणवाचक विशेषण है क्योंकि इनका संबंध माप तोल से है। अब आगे लिखे हुए को पढ़ो। खाली स्थानों में बॉक्स में दिए गए माप तोल के उचित शब्द छांट कर लिखो। तो बच्चों, पहले हम लोग अच्छे से समझ लेते हैं कि संख्यावाचक विशेषण क्या होता है। तो बच्चों, विशेषण तो आप लोग जानते होंगे, जब हम किसी चीज़ की विशेषता बताते हैं, किसी भी संज्ञा सर्वनाम की विशेषता हम बताते हैं तो हम लोग उसे विशेषण बोलते हैं। जब हम लोग किसी चीज़ की विशे-, विशेषता बताते हैं उसे हम लोग संख्यावाचक विशेषण बोलते हैं। वह विशेषण जो अपने विशेषणों की निश्चित या अनिश्चित संख्याओं का बोध कराए। तो बच्चों, आप विशेषण का मतलब तो अच्छे से जानते होंगे। जब हम लोग किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं तो उस शब्द को हम लोग क्या बोलते हैं? विशेषण कहते हैं। बिल्कुल उसी तरह वह विशेषण जो अपने विशेषणों की निश्चित या अनिश्चित संख्याओं का बोध कराए उसे हम लोग क्या बोलते हैं? संख्यावाचक विशेषण बोलते हैं। तो बच्चों, फॉर एग्जाम्पल, उस मैदान में पाँच लड़के खेल रहे हैं, तो उस मैदान में कितने लड़के खेल रहे हैं? पाँच। तो पाँच क्या है? एक संख्या है, इसलिए क्या हो गई? ये संख्यावाचक विशेषण हो गया। उसी तरह हम लोग कभी कल ऐसी चीज़ों की विशेषता बताते हैं संख्या में जिनका, जिनको हम लोग गिन नहीं सकते। तो उसके पहले हम लोग एक माप तौल वाली शब्द यूज़ करते हैं, जैसे तीन जग पानी। अब पानी को तो गिना नहीं जा सकता, इसलिए हम लोग उसका माप परिमाण बताने के लिए तीन जग यूज़ करते हैं। ऐसे चीनी को भी हम लोग गिन नहीं सकते हैं, क्योंकि चीनी के कण बहुत छोटे छोटे होते हैं, उसको हम लोग गिन तो सकते नहीं, इसलिए हम लोग उससे पहले परिमाण बताने के लिए उसका एक किलो का यूज़ करते हैं। तो इसी तरह हमें नीचे जो शब्द दिए गए हैं उसे छांट कर और, और जो नीचे फिल इन द ब्लैंक्स दिए हैं उसमें भरना है। तो बच्चों अब हम लोग चलिए भरना शुरू करते हैं। तीन डैश खीर, तीन कटोरी खीर, दो डैश ज़मीन, दो एकड़ ज़मीन, छः डैश कपड़ा, छः मीटर कपड़ा, दो डैश कॉफ़ी, दो कप कॉफ़ी, एक डैश रेत, एक ट्रक रेत, पाँच डैश बाजरा, पाँच किलो बाजरा, एक डैश दूध, एक लीटर दूध, तीन डैश तेल, तीन चम्मच तेल। तो बच्चों अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अपनी लिपि के कुछ अक्षरों के बारे में जानकारी इकट्ठी करो जो अब प्रयोग में नहीं रहे, प्रचलित नए अक्षर जो अब प्रयोग में आ गए हैं। तो बच्चों हमें ऐसे अक्षरों को ढूंढना है जो अब प्रयोग में नहीं किए जाते हैं और कुछ ऐसे अक्षर ढूँढने हैं जो अब नए नए आए हैं और उनको हम लोग प्रयोग में यूज़ करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे अक्षर हैं, जैसे कि झा है, इया है, कत है, रव है और ऐसे बहुत सारे नए नए अक्षर अब आ चुके हैं जिनका हम लोग प्रयोग करते हैं, जैसे आ है, झा है, खा है, ला है। तो बच्चों अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लिखित और मौखिक भाषा की हानि लाभ के बारे में दोस्तों के बीच चर्चा करो। तो बच्चों हमें बताना है लिखित और मौखिक भाषा की हानि क्या है और उनके लाभ क्या होते हैं। तो बच्चों लिखित भाषा के जो लाभ हैं, जो लोग बोल नहीं सकते वो लिखकर अपने भाव प्रकट कर सकते हैं लिखित भाषा के द्वारा, और हमारी लिखाई भी सुधर सकती है लिखित भाषा के द्वारा। और इसकी हानि ये है, अगर कुछ ज़रूरी बताना हो तो जल्दी जल्दी लिख नहीं पाता और काफ़ी कागज़ बर्बाद होता है लिखित भाषा में। बल्कि मौखिक लाभ, मौखिक भाषा का लाभ बच्चों ये है कि जो बताना हो आराम से भी और जल्दी से भी हम बता सकते हैं मौखिक भाषा के द्वारा। भाव अपने आप व्यक्त हो जाते हैं मौखिक भाषा के द्वारा। और इसकी हानि ये है कि गुस्सा आता है तो हम चिल्ला देते हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है। कुछ लोग बच्चों बहुत जल्दी जल्दी बोलते हैं मौखिक भाषा में, जिससे कुछ लोग जो सामने वाला व्यक्ति है वो सही से उनकी बात को मतलब समझ नहीं पाता है। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अक्षर ध्वनियों, स्वरों और व्यंजनों के प्रतीक होते हैं। उदाहरण के लिए हिंदी, उर्दू, बांग्ला आदि शब्दों में प्रत्येक अक्षर के लिए उसकी ध्वनि निर्धारित है। कुछ चित्रों से भी संकेत व्यक्त होते हैं। नीचे कुछ चित्र दिए गए हैं, उनसे क्या संकेत व्यक्त होते हैं बताओ। पहला चित्र जो दिखाता है वो हमें बताता है कि आगे स्कूल होने का संकेत है। दूसरा चित्र वृत्त के बाईं ओर जाने का संकेत है। तीसरा चित्र सड़क दाईं ओर घूम रही है। चौथा चित्र सड़क बाईं ओर घूम रही है। तो बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अपने आसपास के किसी मूक बाधिर बच्चे के स्कूल में जाकर कुछ समय बिताओ और अपने अनुभव लिखो। तो बच्चों, यहाँ से यहाँ पे जो मूक बाधिर शब्द का प्रयोग हुआ है उसका मतलब होता है कि जो गूंगा हो या बहरा हो, ऐसे बच्चों। तो बच्चों, अपने आसपास के जो स्कूल हैं वहाँ पे जो मूक बाधिर बच्चे हैं उनसे आप मिलिए, उनके साथ कुछ समय बताइए और उनके अनुभव को जानने की कोशिश करिए कि वो कैसे पढ़ाई करते हैं, उनके उनके जीवन में क्या-क्या कठिनाई आती हैं क्योंकि वो सुन नहीं सकते। तो इन सारे चीज़ों के बारे में आप देखिए, उनके साथ समय व्यतीत करके जानिए और उसे अपनी कॉपी पर एक गद्य की तरह लिख कर नोट करिए। तो बच्चों, अब हम लोग ने इस पाठ का पूरा प्रश्न अभ्यास हल कर लिया है। आप इसे अपनी कॉपी में ज़रूर नोट करिएगा और इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.